दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Fantasy Factor में और इस वीडियो में बात करेंगे हम लोग यहाँ पे Pro Kabaddi Session-9 के मैच नंबर 50 और आज के इनके पहले मुकाबले के बारे में जो कि यहाँ पे खेला जाएगा Gujarat Giants versus Patna Pirates के बीच में। इसकी हम लोग यहाँ पे काफी ज्यादा डीपली बात करने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे पॉइंट्स टेबल की। तो फ्रेंड्स जैसे आप लोग पॉइंट्स टेबल की तरफ आओगे तो आप लोग देखोगे जो गुजरात जायंट्स की टीम है ना वो आपको छठवें नंबर पर दिखेगी। इस टीम ने टोटल अभी तक आठ मुकाबले सीजन में खेले, आठ में से चार मुकाबले जीते, तीन मुकाबले हारे और एक जो मुकाबला वो इनका यहाँ पे टाई रहा। यानी कि रिसेंट फॉर्म देखोगे ठीक ठाक यहाँ पे गुजरात जायंट्स का आपको दिखेगा। वहीं मैं पटना पायरेट्स की बात करूंगा तो लास्ट सेकंड पोजीशन पे यानी कि ग्यारहवें नंबर पे ये टीम आपको दिख जाएगी। इस टीम ने भी टोटल आठ मुकाबले खेले, लेकिन आठ में से सिर्फ दो मुकाबले जीते, चार मुकाबले हारे और दो मुकाबले इसके टाई रहे। यानी कि जो रिसेंट फॉर्म है वो पटना का आपको कुछ खास यहाँ पे नहीं दिखेगा। लेकिन आपको एक चीज बता दूं, अभी जो फ्रेंड्स Pro Kabaddi के मुकाबले चल रहे हैं ना उसमें आप लोग ऐसा नहीं कह सकते हो कि जो वीक टीम है वो फ्रेंड्स यहाँ पे हारेगी, क्योंकि अभी फ्रेंड्स आप लोग देख रहे हो जो वीक टीम भी है ना वो भी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है। तो आप लोग यहाँ पे मान के चलिए कि गुजरात जायंट्स के लगभग यहाँ पे सिक्सटी परसेंट विनिंग चांसेस है और फोर्टी परसेंट आप लोग यहाँ पे मान के चलिए कि पटना पायरेट्स के भी इस मुकाबले में विन करने के चांस है। कहीं ऐसा ना हो कि जो पटना की टीम आपको वीक दिख रही वही इस मुकाबले को विन कर ले, तो ऐसी कंडीशन भी अब आपको Pro Kabaddi के मैचों में देखने को मिल रही होगी। अभी हम लोग यहाँ पे एक एक प्लेयर के बारे में बात करेंगे, उनकी पोजीशन यहाँ पे देखेंगे, उनका स्टेट्स यहाँ पे देखेंगे और किस तरीके से हमारी small league and grand league की टीम में इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं इसके बारे में बात करेंगे। प्लस जो हमारी वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है प्लेयर बैटल में मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि कौन सी टीम के रेडर कौन सी टीम के डिफेंडरों पे भारी पड़ने वाले, प्लस कौन सी टीम के ऐसे डिफेंडर है जो यहाँ पे सामने वाली टीम के रेडरों को मैक्सिमम टाइम यहाँ पे टैकल करेंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा और आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को लास्ट से वॉच करना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लास्ट में जाके एक लाइक आप लोग वीडियो को जरूर से कर देना और फाइनल टीम के लिए आप लोग टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स टॉप के कमेंट दोनों जगह आपको मिल जाएगा। या फिर आप लोग टेलीग्राम के ऊपर जाके सर्च भी कर सकते हो at the rate fantasy factor. लगभग आपको यहाँ पे सोलह हजार आठ सौ के समथिंग यूजर मिल जाएंगे। यही चैनल आपको ज्वाइन करना क्योंकि आफ्टर लाइनअप जो भी चेंज होगा, जो भी अपडेट आएगा वो आपको मैं टेलीग्राम के ऊपर ही बता दूंगा। अब यहाँ पे मैच की बात करेंगे तो सबसे पहले देखते हैं आज की हमारी जो कुबेरा फैंटेसी के ऊपर डुओ पिक बनेगी। तो जिन लोगों को पता नहीं क्या होता है ये डुओ, सिंपली आपको कुबेरा फैंटेसी ऐप को ओपन करना, यहाँ पे आपको कबड्डी सेलेक्ट कर लेना, जो मैच आपको खेलना उस मैच पर आपको क्लिक करना। जैसे आप लोग क्लिक करोगे सबसे पहले आपके सामने क्लासिक फैंटेसी आएगा, इसी के जस्ट बगल में देखिए आपको यहाँ पे डुओ का सेक्शन दिख जाएगा। तो डुओ पे आप लोग जैसे क्लिक करोगे ना आपके सामने ये पांच प्लेयर आ रहे हैं। इन पांचों में से आपको क्या करना, एक प्लेयर आपको यहाँ पे चूज करना, ना आपको कोई टीम यहाँ पे बनानी ना कैप्टन वाइस कैप्टन आपको लेना, सिंपल सा कि एक प्लेयर आपको यहाँ पे लेके चलना। तो यहाँ पे जो मुझे अभी के लिए सबसे बेस्ट प्लेयर लग रहा वो मुझे यहाँ पे मोहम्मद सियाना लग रहा। आप चाहो तो यहाँ पे सचिन तनवर के साथ भी जा सकते हो, लास्ट में जो अच्छी फॉर्म में दिखे थे। रोहित गुलिया कंसिस्टेंट काफी ज्यादा इस सीजन में, और यहाँ पे जो सागर गुलिया आपको दिखेंगे, ये फ्रेंड्स काफी बेस्ट प्लेयर है, ठीक है। पांचों में से देखोगे तो चार प्लेयर आपको यहाँ पे बहुत बेस्ट मिलने वाले हैं, लेकिन मोहम्मद चियाना जिस तरीके से लास्ट सीजन के सबसे बेस्ट डिफेंडर थे, मुझे लगता है यहाँ पे अगेन ये आप बहुत अच्छा कर सकते हैं और पटना को इस मैच में विन कराने की पूरी कोशिश यहाँ पे मोहम्मद चियाना करेंगे, तो चार पांच टैकल पॉइंट मिल सकते हैं इनको। तो कितना ज्यादा ईजी है यहाँ पे फ्रेंड्स डुओ में खेलना। तो जिन भी भाई लोगों ने अभी तक इसके डुओ फीचर को ट्राई नहीं किया ना, तो एक बार आप लोग ट्राई करके जरूर से देखना। ऐप का जो लिंक है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स, टॉप के कमेंट दोनों जगह आपको मिल जाएगा। वहां से जाके आप लोग कुबेरा फैंटेसी ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। वहां से डाउनलोड करने में फायदा यह है कि आपको एक सौ बीस रुपए का ज्वाइनिंग बोनस मिल जाएगा, जिसमें से बीस रुपए रियल कैश है, हंड्रेड परसेंट यूजेबल है। यानी कि अगर आज के दिन में आपको ट्रायल लेना, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यहाँ पे खेलना, तो जो भी आपको बीस रुपए तक की लीग दिख रही है ना, उसे आप लोग यहाँ पे आके फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोग खेल सकते हो। बाकी एडिशनल आपको जो सौ रुपए का बोनस मिलेगा, तो बोनस भी आप लोग यहाँ पे आके देखिए, हर एक लीग में आपको जो डुओ में बोनस है ना, बहुत अच्छे से यूज होने वाला। तो फ्रेंड्स बोनस का यूटिलाइजेशन भी आपको अच्छे से मिलेगा। नॉर्मल फैंटेसी खेलनी, जिसे हम लोग क्लासिक फैंटेसी भी कहते हैं, सात प्लेयर लेने पड़ते हैं, कैप्टन इसको बनाना पड़ता, वो भी आप लोग यहाँ पे खेल सकते हो। और फ्रेंड्स उसमें भी देखिए आप लोग ग्रैंड के ऊपर आपको अच्छा खासा डिस्काउंट, और स्मॉल लीग में भी आप लोग यहाँ पे आके देखोगे तो आपको यहाँ पे अच्छा खासा डिस्काउंट के साथ साथ यहाँ पे लोएस्ट एंट्री फीस का टैग भी दिख जाएगा। यानी कि जो आपकी बचत है ना, वो आपकी बहुत अच्छी यहाँ पे होने वाली। और जिस प्रकार का इस ऐप का नाम है कुबेरा, वैसे आप लोग के लिए कुबेर का खजाना भी साबित हो सकता। बहुत सारे भाई लोगों ने इसके डुओ फीचर्स है, जो अपना लॉस है ना उसे भी बहुत ईजिली रिकवर किया, और बैक टू बैक हम लोग डुओ से काफी अच्छी विनिंग करते हैं। आप लोग टेलीग्राम के ऊपर जाकर देख भी सकते हो कि डुओ की जो विनिंग्स रहती है वो हमारी किस लेवल की होती है, ठीक है। तो फ्रेंड्स एक बार ट्राई करके जरूर से देखना। ऐप का जो लिंक है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स, टॉप के कमेंट दोनों जगह आपको मिल जाएगा, वहां से जाकर आप लोग इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो और इसके डुओ फीचर को एक बार आप लोग ट्राई जरूर से कर लेना, ठीक है। अब यहाँ पे बात करेंगे दोनों टीमों के स्टार्टिंग सेवन के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे Gujarat Giants की। तो इनके पास फ्रेंड्स इनके सब सबसे बड़े जो रेडर है वो है राकेश संगरोया, जिन्हें हम लोग एच एस राकेश यानी कि हाईली स्किल राकेश भी कहते हैं, ठीक है। राइट से बंदा रेड करेगा। अभी तक अगर आप लोग इसका रिसेंट फॉर्म देखोगे ना फ्रेंड्स, दो या तीन ही मैच ऐसे गए थे जहां पे इसका सुपर टेन नहीं होता, अदरवाइज हर एक मैच में दो ही मैच ऐसे हैं जहां पे सुपर टेन नहीं है। अदरवाइज देखो सारे के सारे जो मैच खेले छह मैचों में छह सुपर टेन इस सीजन में लगा चुका, यानी कि टीम में लेना ही लेना, साथ में कैप्टनसी के लिए one of the best option रहेगा। लास्ट का थोड़ा सा स्लो दिखा था, लेकिन फ्रेंड्स ओवरऑल जो फॉर्म है इसकी बहुत तगड़ी अभी चल रही है। अठारह अठारह बारह बारह सोलह सोलह इस तरीके से रेट पॉइंट ये बंदा लेके आया। इसका जो सपोर्ट रेडर रहेगा वो रहेगा यहाँ पे सी आर सिक्सटी सिक्स यानी कि चंद्र नंजीत। लास्ट के लास्ट सेकंड मैच में ये बंदा इंजर्ड हो गया था, उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे जो है कि खेला नहीं, लेफ्ट से वैसे रेड करेगा, लेकिन इसकी जगह पर टीम ने किसको मौका दिया, प्रशांत कुमार राय को मौका दिया लास्ट के मैच में। और प्रशांत कुमार राय का फॉर्म यार इस सीजन कुछ खास नहीं रहा, दो मैचों में मौका मिला, एक ही रेड पॉइंट यहाँ पे अभी तक ले पाए, ठीक है। तो इग्नोर करके इनको चलना आप लोग। फिर प्रतीक दहिया आपको एज ए सपोर्ट रेडर के तौर पर यहाँ पे मिलेगा, जो कि राकेश संग्रोह को अच्छा सपोर्ट करा। लास्ट का जो मैच खेला छह रेड पॉइंट, राइट से बंदा रेड करेगा। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखो दो रेड पॉइंट, दो, दो तीन रेड पॉइंट, दो टैकल, चार रेड पॉइंट, तो इस तरीके से यहाँ पे प्रतीक दहिया का ओवरऑल फॉर्म है, ठीक है। यहाँ पे बात करो फ्रेंड्स हम लोग अब जो डिफेंस में इस टीम का जो ओवरऑल परफॉर्मेंस रहेगा।
सबसे पहले डिफेंडर जो है यहाँ पे सौरभ गुलिया, जो कि फ्रेंड्स काफी ज्यादा कंसिस्टेंट है, तीन बार जो है हाई फाइव अपना इस सीजन में कंप्लीट कर चुके हैं। लास्ट में जो हाई फाइव है पांच छह टैकल पॉइंट, इससे पहले भी देखो दो बार हाई फाइव कंप्लीट किया है, ठीक है। राइट कवर से खेलेगा, बहुत तगड़ा यहाँ पे ब्लॉक कर रहा है फ्रेंड्स, और जो यहाँ पे डैश भी कर रहा वो भी काफी कमाल का यहाँ पे सौरभ गुलिया का हो रहा है, ठीक है। तो आपको लेना ही लेना, साथ में आप लोग यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन भी सौरभ गुलिया को बना सकते हो। अक्रम से आपको यहाँ पे लेफ्ट कवर से मिलेंगे, थोड़ा सा एवरेज से प्लेयर है, लास्ट के दो तीन मैचों से देखो एक एक टैकल पॉइंट है, तो आप लोग इनको ज्यादा ग्रैंड के ऊपर ट्राई कर सकते हो। शंकर गदाई राइट कॉर्नर से खेलेंगे और फ्रेंड्स महाराष्ट्र के कैप्टन रह चुके हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स बात करूंगा तो स्टार्टिंग में देखो बहुत अच्छा यहाँ पे मोमेंट मिला था, अगेन लास्ट के अंदर दो टैकल पॉइंट, इससे पहले एक, इससे पहले जीरो, इससे पहले एक, यानी कि ये भी थोड़ा सा एवरेज से रहे हैं लेकिन इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि राइट कॉर्नर से डिफेंस करते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर रिंकू नरवाल आपको मिल जाएंगे लेफ्ट कॉर्नर से। पहले यहाँ पे संदीप खंडोला खेलते थे लेकिन अभी रिंकू नरवाल खेले, लास्ट के अंदर बहुत सी फॉर्म में दिखे थे, चार टैकल पॉइंट रिंकू नरवाल ने लिए थे। और फ्रेंड्स आपको बता दूं कि ये आप लोगों के लिए कहीं ना कहीं अगेन एक इंपॉर्टेंट प्लेयर यहाँ पे साबित हो सकते हैं, ठीक है। अब पटना की तरफ से बात करेंगे, पटना के विन करने के चांस कैसे रहेंगे। इनकी स्टार्टिंग सेवन में पहला जो नाम आता वो है सचिन तनवर का, जो कि इस टीम का मेन रेडर रहेगा, लेकिन अभी आपको पता है जो 50-50% रेट कर रहे हैं सचिन तनवर ने यहाँ पे रोहित गुलिया, दोनों के दोनों मिलकर 50-50% रेट कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे सचिन तनवर राइट से रेड करेगा, रोहित गुलिया लेफ्ट से रेड करेगा, तो कॉम्बिनेशन काफी अच्छा है। राइट लेफ्ट का जो कॉम्बिनेशन है, अगर सामने वाली टीम का लेफ्ट साइड वीक रहता तो यहाँ का जो राइट रेडर है वो चले जाता, अगर टीम का सामने का वो राइट साइड वीक रहता तो अब यहाँ पे जो इनका लेफ्ट रेडर है विकास, यहाँ पे रोहित गुलिया, वो यहाँ पे चले जाता। दोनों का फॉर्म देखोगे ठीक ठाक रहा। रोहित गुलिया मैं कहूंगा थोड़ा सा बेटर नजर आए। वही मैं सचिन तनवर की बात करूंगा, दो ही सुपर टेन अभी तक हैं, और रोहित गुलिया के अगर आप लोग यहाँ पे देखो तो फ्रेंड्स इनके तीन सुपर टेन यहाँ पे होने वाले, यानी कि इनका थोड़ा सा बेटर फॉर्म है सचिन तनवर से इस सीजन में। अब यहाँ पे बात करेंगे फ्रेंड्स इस टीम के डिफेंस की, जो पहला प्लेयर आपको दिखेगा वैसे Monu as a third raider के तौर पर खेले, लेकिन अभी आपको मोनो जो है एज ए रेडर नहीं एज ए डिफेंस करते ज्यादा दिख जाएंगे। लास्ट के में तीन टैकल पॉइंट है, इससे पहले भी एक बार एक टैकल पॉइंट कर चुके हैं, तो ठीक ठाक डिफेंस यहाँ पे कर ले रहे हैं, जस्ट लेफ्ट इन पे खड़े हो रहे हैं और फ्रेंड्स वहां से बहुत तगड़ा एंकल पकड़ने। अब यहाँ पे बात करेंगे लेफ्ट कवर से आपको जो है फ्रेंड्स सी साजिन की जगह पे मनीष धुल आपको दिख जाएंगे। मनीष धुल ने फ्रेंड्स ठीक ठाक परफॉर्म किया, तो यहाँ पर टीम मनीष धुल के साथ ही कंटिन्यू करेगी, क्योंकि जो सी साजिन यानी कि साजिन चंद्रशेखर है उनका फॉर्म भी कुछ खास नहीं रहा। मोहम्मद रजा चीना ये बंदा आप लोगों के लिए इस मैच के लिए गेम चेंजर साबित हो सकता है, लेफ्ट से रेट करेगा, सीजन एट का सबसे बेस्ट डिफेंडर आपको बता चुका हूं। और फ्रेंड्स अभी भी देखोगे तो फॉर्म अच्छी खासी चली, लास्ट में दो, इससे पहले चार, इससे पहले तीन, इससे पहले एक, इससे पहले चार, इससे पहले दो, यानी कि जब से खेला लगातार अच्छा परफॉर्म है। फिर आपको यहाँ पे सुनील मिलेगा राइट कॉर्नर से, ये बंदा तो स्टार्टिंग से ही काफी अच्छा था, लेकिन लास्ट के दो तीन मैचों से थोड़ा सा मैं एवरेज सा दिखा है। इससे पहले देखोगे फॉर्म काफी तगड़ी सुनील की रही है। नीरज कुमार राइट कवर से खेले, धीरे धीरे फॉर्म में आ रहे हैं। आप देखो लास्ट के मैच तीन टैकल पॉइंट, इससे पहले दो, इससे पहले चार, इससे पहले लगातार तीन मैचों में एक भी टैकल पॉइंट इस बंदे का नहीं था, लेकिन लास्ट के तीन मैचों में देखो अच्छी फॉर्म में यहाँ पे नीरज कुमार आ चुके हैं, तो मुझे लगता है अब काफी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे प्लेयर बैटल की बात करेंगे, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे Gujarat Giants की। तो इन, देखो इनके पास सारे के सारे जो रेडर है वो राइट से ही रेड करेंगे, ठीक है। लेफ्ट से रेड करने वाला जो रेडर है वो चंद्र रंजीत, इनका इंजर्ड हो चुका, थोड़ा बहुत यहाँ पे जो पीके राय है वो लेफ्ट से भी रेड कर लेते हैं। बाकी देखो जो लगभग यहाँ पे 95% रेड रहेगी Gujarat Giants की वो राइट से रहने वाली, ठीक है। राइट से रेड रहेगी तो कहाँ पे जाएंगे ये लोग, ये लोग जाएंगे मोहम्मद रजा चियाना के सामने। इसीलिए मैंने आपको डुओ में कहा था कि मोहम्मद रजा चियाना को आप लोग पिक कर लेना, क्योंकि यहाँ पे इनके पास सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी रहेगी कि ये रेडरों को मैक्सिमम टाइम टैकल करे और ईजी अपना हाई फाइव लगाए। इनको सपोर्ट किसका मिलेगा, इनको सपोर्ट मिलेगा राइट कवर से नीरज कुमार का। लास्ट सीजन में इनकी जोड़ी अच्छी चली थी, अभी भी लास्ट के दो तीन मैचों से जोड़ी अच्छी चली, तो दोनों को आप लोग जरूर से पिक कर लेना। आप जहाँ पे ड्रॉप करना चाहो तो सुनील कुमार एंड यहाँ पे मनीष थुर को ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि इनके पास जो है रेडर बहुत कम जाएंगे, ज़्यादा चांसेस किसके पास रहेगा, मोहम्मद रजा चियाना एंड नीरज कुमार के पास ज़्यादा यहाँ पे चांसेस होने वाले, ठीक है। अब यहाँ पे बात करेंगे पटना की तरफ से, तो पटना के पास दो जो इनके रेडर है, एक राइट से रेड करेगा एक लेफ्ट से, यानी कि फिफ्टी परसेंट जो रेड रहेगी वो राइट से रहेगी। सचिन तनवर राइट से रेड करेंगे तो ये लेफ्ट साइड पे जाएंगे जहां पर रिंकू नरवाल है। रिंकू नरवाल भी थोड़े बहुत अच्छी फॉर्म है तो, लेकिन काफी अच्छा रोमांचक यहाँ पे प्लेयर बैटल रहेगा। नीरज नरवाल को सपोर्ट किसका मिलेगा, राइट कवर से इनको जो सपोर्ट मिलेगा वो मिलेगा सौरभ गुलिया का। ये सबसे तगड़ा जो है परफॉर्म इन दोनों का होने वाला, तो काफी ज्यादा दिक्कत आने वाली सचिन तनवर को यहाँ से पॉइंट निकालने में, क्योंकि अगर रिंकू से ये लोग बचते हैं तो फ्रेंड्स इनको जो है सौरभ गुलिया से भी बचना पड़ेगा, ठीक है। तो सौरभ गुलिया यहाँ पे फ्रेंड्स बहुत तगड़ी फॉर्म में है और रिंकू भी लास्ट के में अच्छी फॉर्म में आ चुका है, चार टैकल पॉइंट ले चुके हैं, तो मुझे लगता है सचिन तनवर यहाँ पे फ्लॉप होने के चांसेस ज्यादा रखता है, ठीक है। अब रोहित गुलिया की बात करूंगा, ये बंदा लेफ्ट से रेड करेगा तो राइट साइड पे जाएगा। राइट साइड पे कौन है, शंकर गदई, जो कि फ्रेंड्स वैसे तो अच्छे प्लेयर है, लेकिन इस सीजन का उतना ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं, Pro Kabaddi का उतना ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, तो यहाँ से जो है रोहित गुलिया के लिए पॉइंट निकालना ईजी रहेगा, ठीक है। इनको सपोर्ट अक्रम शेख का मिलेगा जो कि बहुत ज्यादा एडवांस आते हैं, इस चक्कर में जो है रोहित गुलिया को अच्छे खासे पॉइंट मिल सकते हैं। तो एक लॉजिकल वे में अगर आप लोग यहाँ पे ड्रॉप करना चाहो पटना की तरफ से किसी रेडर को, तो आप लोग सचिन तनवर को ड्रॉप कर सकते हो और रोहित गुलिया को ले सकते हो, ठीक है। ये मेरे ख्याल से सबसे बेस्ट डिसीजन आप लोगों के लिए हो सकता है। अब जो थर्ड रेडर है वो तो खेल नहीं रहे पटना की तरफ से, क्योंकि मोनू आपको पता है मैक्सिमम यहाँ पे डिफेंस ही पॉइंट ले रहे हैं, तो ये रहेगा ओवरऑल दोनों टीमों का प्लेयर बैटल। अब जो हमारी टीम बन के आई अभी के लिए उसको हम लोग देखने वाले हैं, तो चलिए चलते हैं ड्रीम के ऊपर और जो टीम हमारी अभी के लिए बनी है उसको हम लोग देखते हैं। तो दोस्तों अभी के लिए जो हमारी टीम बन के आई है, आप लोग देखिए कैप्टनसी मैंने यहाँ पे राकेश संगरोया को दी है, वाइस कैप्टनसी मैंने यहाँ पे मोहम्मद रजा चियाना को दी है। आप किसी और को देना चाहो तो सौरभ गुलिया भी one of the best option हो सकते हैं इस मैच के लिए, इनको भी आप लोग यहाँ पे वाइस कैप्टन कर सकते हो, ठीक है। ट्रेडिंग में अगर आप लोग किसी बंदे को करना चाहो तो Rohit Gulia one of the best option रहेंगे, क्योंकि मैं आपको एक्सप्लेन करके भी बता चुका हूँ प्लेयर बैटल में कि इनको पॉइंट मिलने के चांसेस काफी ज्यादा रहेंगे, ठीक है। तो ये रहेगी फ्रेंड्स आज की हमारी टीम एंड आज की हमारी वीडियो। आई होप आज का हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो यार वीडियो को एक लाइक कर देना। पहली बार आप लोग चैनल तक पहुंचे हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना। मैं मिलूंगा आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।